हाई देर फ्रेंड्स वेलकम बैक टू चैनल सो आज हम एक वी एफम मॉडल की फ्रेंड्स वीडियो करने वाले हैं जिसमें आपको दस लाग के नीचे नीचे बहुत सारे फीचर्स मिल रहे हैं आपको जो लग्जूरियस जो टॉपेंड के मॉडल में फीचर्स हैं वो भी अल्मोस बहुत सारे इसके अंदर मिल रहे हैं मैं आपके लिए गाड़ी भी साथा रणिंग में लगा देता हूं एग्जैक्ली जो यह मॉडल है आप साथ सा देख भी पाओगे जब मैं बात करूंगा तो और मैं आपको बल्हें बता जाता हूं फ्रेंड्स के हमारा जो इंफ्रमेशन हो बहुत ही प्रिसाइस होता आप देख सकते हैं we have the exact list of the detailing 3x को आप लिखा हूँ देख सकते हो तो आप रिलाय कर सकते हो जो भी डाटा इतर मिलेगा it will be 100% precise and to the point और मेरा अगर डाटा या जो भी मैं आपको भी information देता हूं अगर आपको कुछ भी उसमें वेरिशन कहीं से मिलता है तो यू कें चैलेंज में the comments box so friends if you are new to the channel और आप मुझे first time देख रहे हैं तो it's a request from my side please do subscribe to this channel क्योंकि ऐसा जो real content है वो आपके लोगों के लिए मैं बनाता रहता हूं और काफी सारा जो है वो आपको मेरे चैनल पे आपको 3x का बहुत सारा आपको content मिल जाएगा so friends let's get back to the topic और मैं आपको बताता हूं क्योंकि यह कौन सा variant है जिसमें काफी कम मतलब 10 लग के नीचे नीचे है यूर गेटिंग very much luxurious features आपको automatic वगेरा भी मिल रहा है so friends I'll tell you the name of this model यह model है आपका MX3 pro so it is the toughest model of the base basis means MX series का यह topest model है MX3 pro इसमें friends आपको जो basic features है वो तो आपको मिली रहे हैं like आपको for power windows मिल रही है साथ में आपको trumpet horn यह वाला महिंद्रा का मिल रहा है आपको जो है वो आगे led projector headlamps मिल रहे है एक में let me cross this जी हाँ बिलकुल आपको इसमें led projector headlamps मिल रहे है उसके बाद जो आपको नीचे के variance में नहीं मिल रहे है तो led projector headlamps भी it is a costly thing अगर आप महिंद्रा से भार से भी लगवाते हैं आप mx1 वागरा मैं mx2 pro लेके mx2 लेके मैं उनको बुरा नहीं कहा रहा है अगर आपको led projector headlamps is your requirement तो यह आपके लिए आपको एक बार consider करना चाहिए और अगर आप सेम competition की compact SUV को भी एक बर इस गाड़ी के साथ आप compare कर लेना आप देख लेना इफ आपको क्या लगता है मेरे सारे इस पूरे टीर डाउंड के बाद आप एक बार मेरा पूरा यह जो डाटा है उसको सुनने के बाद एक बर compare कर लेना इफ यह अर नेक्सोन और एनी हाइंड वेरियंट आफ टाटा पंच ब्रिजा अगर आप क्रेटा को भी consider कर रहे हो तो एक बारी जो आपको यह मैं मोडल बता रहा हूं उसके एक बारी आप उसके सारे features को और सारे जो भी specs वगरा है engine वगरा को सारे चीज़ों को compare करके एक बार इस बता दी ठीक है उसके बाद आपको जो जो चारो है वो पार विंडोज आ रही है जो पीछे वाला है वो 60 by 40 का split seat रहेगा उसके बाद आपको जो पीछे है यूर गैटिंग एड्जस्टेवल हैड्रेस्ट आपको जो सीट बैड रहा हैगा वह आप एड्जस्ट कर सकते हैं आपको तो यह सारी फीचर तो इसमें जो नीचे के में हैं वो आपको मिल रहे है उसके बाद आपको क्या मिल रहा है वारलेस एंडरोड आटो आ रहा है वारलेस चार्जिंग आ रही है एपल कार प्ले आ रहा है देन यूर गेटिंग जो इसमें वील कवर्ट रहेगा that will be like आप रुनिंग में देखिए it will be very beautiful wheel cover which almost looks like alloy wheels आप देख सकते हो मतलब आगर if the car is running on the road then I don't think anybody can make out कि यह आपको alloy wheels लग रखे हैं काड़ी के अंदर के wheel cover है तो यह एक one of a kind alloy wheels है इसका नाम दिया है Vector wheel covers तो उसके बाद आपको और क्या रहा फ्रेंड्स इसके अंदर आपको LED DRL भी आ रही है front turn indicator में उसके बाद आपको जो है वो पीछे connected LED tail lamp means on the dicky also आपको tail lamp मिलेगा वह यह बहुत ही beautiful लगता है और बहुत सुन्दर लगता है रात को पूरा आपको पीछे से connected हो जाती है tail light it looks really beautiful साथ में आपको और क्या add-on मिल रहा है इसके अंदर cruise control मिल रहा है जो आपको नीचे के variants में नहीं मिल रहा है MX2 वगरा में इसके अंदर एक एक सब चीज़ आती है sunroof आ रही है आपको इसके अंदर that is also a luxurious feature तो यह सब features है जो आपको नीचे के variants में नहीं आ रहे है और इसमें आ रहे है और आगर इसकी आप इसकी आपको इसके प्राइसिंग आपको प्राइसिंग पढ़ रही है वह 9,99,000 पढ़ रही है एक शोरूम और इसका on-road भी मैं आपको बता देता हूं एक बार on-road आपको इसके आराउंड पढ़ रहा है MX-3 प्रो पेट्रोल का मैनूल ट्रास्मिशन में यूर गेटिंग दिस वन फॉर 11,32,000 means around 11,30,000 या 32,000 के असपास की पढ़ रही है तो you can compare the rates आप नेक्सवन से compare कर लो friends you can compare with Brisa तो easily जो यह गाड़ी है इसी rate के आसपास रिवाल करती है जो इनके mid specs है जो इनके upper specs है वो तो काफी high जाते है तो obviously आप एक बार इस गाड़ी को consider करना it's a value for money आपका जो पैसे आप दे रहे हैं वो आपको इसके बदले में आपको साथ में और भी का मिल रहा है यहीं बदा तो आपको इसमें automatic का भी मिल रहा है diesel engine भी आपको इसके अंदर आ रहा है means diesel CRD turbo engine आ रहा है if you want to opt for the diesel engine वो भी आपको मिल रहा है आपको diesel में भी auto shift आ रहा है means if you want diesel में automatic है तो वो भी आपको आ रहा है साथ में आपको petrol में automatic भी obviously है sorry आ रहा है तो काफी सारे इसके अंजर अंदर आपको choices भी मिल जाती है गाड़ी के अंदर तो complete value for money यह मुझको लगा क्योंकि इतने कव रेट में आपको इतना कुछ मिल रहा है तो काफी अच्छा लगा मुझे और इसकी average let me tell you the average of this car तो friends इसकी अगर आप average की बात करेंगे तो आपको average around इसकी पढ़ रही है manual transmission में around 18 की पढ़ रही है in the highways and around 13 12 13 की पढ़ रही है in the cities I was talking about the petrol version of this car manual petrol manual so I hope friends आपको मेरा content अच्छा लगा होगा so please do subscribe to the channel friends for these kind of real videos and real information you are free to ask anything in the comments मैं सबके reply करता हूँ अब देख सकते हूँ so bye bye friends take care